दोस्तों इस वीडियो हम बात करेंगे beta coin beta finance coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में। करंटली कॉइन 0.085 पर ट्रेड कर रहा है। एक अच्छे डाउन ट्रेंड के अंदर, एक अच्छे डिप के अंदर वापस से इस कॉइन की प्राइस हमें देखने को मिल रही है और वापस से एक अच्छी अपॉर्चुनिटी इस कॉइन के अंदर निकल के आ रही है। जो लोग इस कॉइन में एंट्री देख रहे हैं उनके लिए बात करें कौन सा आपके लिए बेस्ट एंट्री पॉइंट हो सकते हैं और आने वाले दिनों में आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे as a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप किन एरियाज पर नज़रें बना सकते हैं और आज सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर उनको proper guidance, proper strategy share कर पाएँ, प्रॉपर उनको वहाँ पर Chat एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजोल्व की जाएगी, टेक्निकल चीज़ें सिखाई जाएगी और भी बहुत सारे benifits रहेंगे, सिग्नल शेयर की जाएंगे ताकि वो क्रिप्टो लॉसेस से बच पाएँ और लंबे टाइम तक अच्छा बेनिफिट मार्केट से ले पाएँ। तो जो नए इन्वेस्टर हैं वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप बेनिफिट जान सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं। 0.085 पर ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। ये 15 मिनट का चार्ट ओपन है और प्रीवियसली इस कॉइन में बहुत अच्छा पंप हमने देखा 22 ऑफ नवंबर और 26 ऑफ नवंबर को एक अच्छा ब्रेकआउट इस कॉइन के अंदर हमें देखने को मिला था, जहां पर इसने बहुत अच्छे टारगेट्स अचीव किए थे। ऑलमोस्ट इसने 13 वाला एरिया ट्राई किया था वहां पर और वहां पर भी हमने वीडियो शेयर किया था। इससे पहले जो एफ टी एक्स कोलेप्स हुआ था, जब इसने 0.0558 वाला लो बनाया था, उस टाइम पे हमने 12 ऑफ नवंबर को एंट्री शेयर की थी इस कॉइन के अंदर 62 और 58 वाले एरिया पर, और वहां पर हमने एंट्री लेकर बहुत अच्छा प्रॉफिट इस कॉइन के अंदर 120 से लेकर 140% तक का प्रॉफिट अर्न किया। और वो वीडियो आपको ज़रूर देखना चाहिए, जिसकी लिंक मैं कमेंट में पिन कर दूंगा, ताकि आपको ये नॉलेज हो सके कि हमारे चैनल से आपको कितनी जेन्युइन चीज़ें मिलती है। जो नए चैनल पर नए व्यूअर्स हैं, जो पुराने हैं, जिनको 2-3 महीने, 4 महीने, 6 महीने हो गए हैं और जो रेगुलर जुड़े हुए उनको तो पता ही है, और उन लोगों ने अगर मिस किया है तो वो भी ज़रूर देखें। तो मैं कमेंट में पिन कर दूंगा उस वीडियो की लिंक। उसके बाद 13 वाले एरिया से अगर ओवरऑल देखें तो इस कॉइन के अंदर 30% से ज़्यादा का करेक्शन देखने को मिल चुका है, यानी कि 13 वाले एरिया से अभी करंटली ये कॉइन 85 के राउंड में ट्रेड कर रहा है। सपोर्ट एरिया की अगर बात करें तो 0.074 से 75 वाला जो एरिया है ये इसको सपोर्ट एरिया है, यानी कि उस एरिया को अभी इसने ट्राई नहीं किया है। और ऊपर की तरफ अगर रेजिस्टेंस एरिया की बात करें तो 0.09 वाला जो एरिया है ये इसके लिए रेजिस्टेंस एरिया है। तो इसको इसने प्रीवियसली ब्रेक किया था, जब ब्रेकआउट हुआ था, जब इसने 13 वाला एरिया ट्राई किया था तो उस एरिया को बार बार हिट कर रहा था और जैसे ही उसको ब्रेक किया तो ब्रेक करते ही हमें ब्रेकआउट देखने को मिला और हमने इस कॉइन में अच्छा प्रॉफिट जनरेट किया।
इससे पहले एफ टी एक्स कोलैप्स से पहले भी हमने इस कॉइन में बहुत अच्छा प्रॉफिट जनरेट किया था। ये जो वन सिक्स वाला एरिया है इसको भी हमने ग्रैब किया था। इससे पहले ये वन नाइन वाला जो ब्रेकआउट था इसको भी हमने ग्रैब किया था। यानी कि हम रेगुलर बेसिस पर इस कॉइन से और दूसरे अच्छे कॉइन से प्रॉफिट जनरेट कर रहे हैं। और आपको प्रॉफिट बुक करना बहुत ज़रूरी है जब भी आप किस कॉइन में एंट्री लेते हैं। तो जो मैं आपको टारगेट्स बताता हूँ, टारगेट्स पर आपको प्रॉफिट बुक करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मार्केट में जो अभी कंडीशन है, फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा है, वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है, ऐसी न्यूज़ बहुत छोटी सी नेगेटिव न्यूज़ से भी मार्केट में बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिलता है। तो उस चीज़ का हमें ध्यान रखना है और प्रॉपर, अ, जो क्विक प्रॉफिट अर्न करते हैं वो ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट का टारगेट रखें। शॉर्ट टर्म में थर्टी से लेकर थर्टी फाइव परसेंट का, लॉन्ग टर्म में आप रख सकते हैं अच्छा टारगेट four hundred, five hundred, eight hundred तक का। तो अभी करेंटली जो इस कॉइन में एंट्री देख रहे हैं उनके लिए हमने ये वीडियो अभी हमारे लिए एंट्री लेवल पर नहीं आया है कॉइन, लेकिन हमने वीडियो इसलिए शेयर कर रहे हैं हम ताकि कोई भी जल्दीबाजी में ऊपर के लेवल पर बाई नहीं कर ले। इतनी सारी चीज़ें बताने के बावजूद भी बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर हैं जो जल्दीबाजी में बाई कर लेते हैं। और मैं आपको गारंटी के साथ कह रहा हूँ कि इस कॉइन में जब इसमें ये जो मूवमेंट था वन थ्री वाला, उसके बाद जो करेक्शन हुआ है तब यानी कि पिछले चार से आठ दिनों के अंदर इस कॉइन में बाइंग की है। जो हमारे अभी वॉच कर रहे व्यू व्यूवर्स जो हैं उनमें उनने भी बाई किया होगा और नाइन वाले एरिया पर, टेन वाले एरिया पर भी आपकी बाइंग होगी, मैं बिल्कुल गारंटी के साथ कह रहा हूँ। और जिन लोगों ने बाई किया है वो बेझिझक कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि हम उनको बता सकें कि आपको क्या करना है। दूसरा, इंस्टा पर DM करके भी आप अपनी क्वेरीज रिजॉल्व कर सकते हैं, चाहे आपको भले ही Premium ज्वाइन नहीं करना है, फिर भी हम कुछ हद तक वहाँ पर कुछ हम टाइम मैनेज करके आपको ज़रूर रिप्लाई करेंगे। अब यहाँ पर जो बाई करना चाहते हैं और वीडियो हमारे वीडियो के लिए ही आ, वेट करते हैं, तो सेवन एट अभी एट सेंट से ऊपर ये कॉइन ट्रेड कर रहा, हम वेट करेंगे कि एट सेंट से नीचे हमें एंट्री मिले, वो एक बहुत अच्छा लेवल रहेगा। अगर हम फोर आवर का चार्ट ओपन करें तो इसमें जो करेक्शन हो रहा है, यहाँ पर इसने हाई बनाया, हाई के बाद यहाँ पर डंप देखने को मिला, इसको बोलते हैं हायर लो, फिर हायर लो हमें देखने को मिला, फिर हाई इसने बनाया, फिर हमें लो डंप देखने को मिला, यहाँ तक डंप देखने को मिला, एट तक प्राइस आ गई थी, फिर इसमें हाई देखने को मिला, यानी कि हायर लोस पैटर्न को फॉलो करते हुए इस कॉइन में डंप देखने को मिल रहा है। जब एक स्टेबिलिटी होगी, जब एक एरिया होगा जहाँ पर ये कॉइन स्टेबल रहेगा, हम वहाँ पर बाई करेंगे और वो जो एरिया है वो मुझे लगता है कि एट ज़ीरो से नीचे वाला एरिया रहेगा, बहुत अच्छा एरिया। तो आपको फर्स्ट एंट्री zero point zero seven eight के अराउंड में लेनी है, हालांकि एट वाले एरिया पर भी ले सकते हैं अगर वहाँ पर तीन चार दिन ये कॉइन स्टेबल, स्टेबल रहता है तो।
तो एट ज़ीरो वाला अच्छा एरिया है, सेवन एट वाला उससे भी ज़्यादा बेटर है। तो सेवन एट वाले एरिया पर आपको एंट्री लेनी है, एंट्री एटी परसेंट पार्ट से लेनी। उसके बाद भी हम ट्वेंटी परसेंट पार्ट बचाएंगे ताकि अगर कोई और भी कुछ चीज़ें इस टाइप की होती है जिसमें हमें और करेक्शन देखने को मिलता है तो zero point zero seven three वाला एरिया जो सेवन थ्री से लेके सेवन फोर वाला इसको सपोर्ट एरिया है उसको ये ट्राई कर सकता है। मैं ये नहीं कह रहा कि वहाँ पर स्टेबल रहेगा, पर एक बड़ी कैंडल्स, एक बड़ा डंप हमें देखने को मिल सकता है। तो उस सिचुएशन में हमें ट्वेंटी परसेंट पार्ट का की बाई लिमिट लगानी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन थ्री पर। अब टारगेट्स की बात करते हैं तो जो क्विक प्रॉफिट यानी ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से एंट्री लेंगे उनके लिए ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो वाला टारगेट रहेगा, जहां पर आपको सिक्सटी परसेंट पार्ट सेल आउट करना है, और सेकंड टारगेट रहेगा ज़ीरो पॉइंट वन वन, जहां पर आपको फोर्टी परसेंट पार्ट सेल आउट करना है। इस टाइप से सिक्सटी फोर्टी के रेशो में आपको सेल करके अच्छा प्रॉफिट अर्न करना है वन ज़ीरो और वन वन पर। शॉर्ट टर्म में जो बाई करेंगे उनके लिए ज़ीरो पॉइंट वन टू से लेके वन टू फाइव वाला एरिया टारगेट रहेगा। इसको ऊपर की तरफ zero point zero nine support resistance area, उसके बाद ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो सिक्स और zero point one two next resistance area. अब लॉन्ग टर्म में जो लोग होल्ड करते हैं, जिनका लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव है, वो भी अच्छे लेवल पर हम इस कॉइन को देखेंगे। यानी कि वन ईयर का अगर आपका पर्सपेक्टिव है तो मिनिमम थ्री से लेके फाइव सेंट के बीच में, सॉरी ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो से लेके फोर ज़ीरो फाइव ज़ीरो के बीच में हम ये इस कॉइन को ट्रेड करता हुआ देखेंगे लॉन्ग टर्म के अंदर। बाकी जिन लोगों ने ऊपर की तरफ बाइक कर लिया है नाइन या टेन के राउंड में, वो थोड़ा अभी रिकवरी का वेट करें। जब रिकवरी हो जाती है तो जो क्विक प्रॉफिट वाले टारगेट बताए हैं मैंने, वहाँ पर आप सेल आउट करेंगे। शॉर्ट टर्म में जो टारगेट बताया है वहाँ पर आप शॉर्ट टर्म में सेल करेंगे, चाहे आपकी बाइंग कहीं भी हो, लेकिन आपको इस टाइप की डिसीजन नहीं लेना चाहिए अगर आप हमें फॉलो करते हैं तो। बाकी जो नए इन्वेस्टर हैं उनको Premium Membership के में ज़रूर इनरोल करना चाहिए ताकि वो इस टाइप के डिसीजन से बच पाएँ, क्रिप्टो लॉसेस से बच पाएँ, टेक्निकल चीज़ें सीख पाएँ, मनी मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट, क्या माइंडसेट आपका मार्केट में रहना चाहिए, लंबे टाइम तक कैसे स्टे रह सकते हैं, ओवर ट्रेडिंग से कैसे बच सकते हैं, ये सारी चीज़ें वहाँ पर आपको सीखने को मिलेगी। तो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क, खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंस एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इस टाइप के वीडियोस आपको रेगुलर बेसिस पर मिलते रहें। Thank you.